हैप्पी Ganesh chaturthi फ्रेंड्स। आप लोगों को पता है जैसे गणेश जी का उत्सव आ गया है और सब अपने घर में कुछ ना कुछ मीठा बनाने की तैयारी कर रहे हैं भोग के लिए। तो आज मैंने भी ये भोग के लिए एक फटाफट से बनने वाली रेसिपी तैयार करी है, जो सिर्फ पनीर से मज़ेदार सा कलाकंद बनाएंगे और बहुत ही सिंपल और आसान, सिर्फ घर में रखी हुई तीन चीज़ों से बन जाएगा और इतना यम्मी कि आप भोग के लिए बहुत ही फटाफट बना सकते हैं। तो चलिए देखते हैं किस तरह से हमने मज़ेदार सी रेसिपी स्टार्ट करी है, बनाई है। और आपको रिक्वेस्ट है वीडियो पे बने रहिएगा, वीडियो को पूरा देखिएगा, like share कमेंट कीजिएगा और चैनल को subscribe कीजिएगा। राधे राधे दोस्तों, नमस्कार। Babita'S Kitchen में एक बार फिर से आप सबका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज भी रेसिपी है बहुत ही फटाफट बनने वाली है। ये है पनीर का कलाकंद। तो टाइम वेस्ट ना करते हुए चलिए देखते हैं किस तरह बनाया है। यहाँ मैंने 50 ग्राम पनीर लिया है, जितना पनीर लिया उतनी ही चीनी ली है और एक कटोरी छोटी वाली कवर के लिए मलाई। सबसे पहले हम एक कढ़ाई रखेंगे, उसके अंदर हम डालेंगे दो बड़े चम्मच पानी। जी फ्रेंड्स, पानी डालेंगे और जब पानी बॉईल होने लगे, गर्म हो जाएगा लगी, जब तक इसमें गर्म कर होने लग जाएगा, ये देखिए गर्म होने लगा है। अब इसमें हम चीनी डाल देंगे। जितना मेरा पनीर था मैंने उतनी ही चीनी ली है, आप भी उतना ले सकते हैं। अब हमें इसकी कोई चाशनी नहीं तैयार करनी, हमें इसको सिर्फ मेल्ट करना है। जब ये अच्छी तरह से कि चीनी पानी में अच्छी तरह मेल्ट हो जाए, इतने चीनी पानी मेल्ट हो रही है, इतने जो पनीर है उसको मैं हाथों से क्रश कर दूंगी। अच्छी तरह क्रश कर लेंगे ताकि सारा ही कोई मोटा मोटा दाना ना रहे, पतले दाना हो जाए। या फिर आप इसको कद्दूकस भी कर सकते हैं। ये मैंने कर लिया है और यहाँ देखिए चीनी भी अच्छी तरह घुल चुकी है बिल्कुल ही। अब इसमें हम इसको पनीर को डाल देंगे और पनीर कंटिन्यू हम इसके साथ पानी, जब पानी चीनी के डाल के इसको कंटिन्यू चलाएंगे। और अगर कुछ आपके ये मोटे वाले रह जाते हैं तो उसको स्पैचुला से ही फोड़ देंगे और इसको पूरा सबको स्मूथ सा कर लेंगे और इसको चलाते रहेंगे। यहाँ एक दो दाने रह गए थे मोटे, तो मैं उसको स्पैचुला से फोड़ रही हूँ और उसको भी बिल्कुल बारीक कर रहे हैं। यहाँ फ्रेंड्स आपसे मेरे को छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप मेरी वीडियो पूरा देखिएगा, क्योंकि आपका सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है मेरे लिए। आप मेरे को ऐसे सपोर्ट करते रहिए। जब ये थोड़ा पकने लगे तो मैं इसमें आधा चम्मच मैंने इलायची का पाउडर डाला है, पिसी हुई इलायची। आप की पिसा हुआ इलायची पाउडर नहीं है तो आप घर में भी इलायची को कूट के डाल सकते हैं। और उसके साथ ही मैंने इसमें जो मलाई लिया था मलाई भी डाल दी है।
अब इसको हम कंटिन्यू चलाते रहेंगे और जब तक इसका पानी जो दिख रहा है बिल्कुल ये एक थोड़ा ना सूख जाए, जब तक इसको चलाएँगे और इसको हम थोड़ा सा टाइट फॉर्म में लाना है। जैसे हम जब सूजी का हलवा बनाते हैं, सूजी हम हमारी डालते हैं, चलाते रहते हैं, इस तरह से इसको कंटिन्यू चलाएँगे जब तक कि ये पूरा कढ़ाई को छोड़ने ना लगे। फ्रेंड्स, मैं आपसे एक रिक्वेस्ट कर रही थी कि आप मेरी वीडियो को पूरा देखिए करें, क्योंकि आप देखेंगे तो मेरा टाइम बढ़ेगा, मुझे आपकी सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। मैं टाइम से बहुत ही करीब हूँ, कृपया मेरा टाइम को पूरा करवाइए और मेरी वीडियोस को पूरा देखिए। लाइक एंड शेयर करके शेयर भी कीजिए, ताकि अगर किसी आपके फ्रेंड्स में फ्रेंड्स में फैमिली में किसी कुछ ऐसी रेसिपी चाहिए तो वो भी बना सकें। और ये मोदक, जैसे आप गणेश जी को कुछ भोग लगाना है तो उसके लिए बहुत ही मज़ेदार सी रेसिपी है। इसे बनने में से पाँच से सात मिनट ही लगेगा। और ये देखिए चलाते चलाते ये पूरा पानी सूख चुका है और ये कढ़ाई को अच्छी तरह छोड़ने लगा है। अब मैं इसको गैस को ऑफ़ कर दूँगी और इसको हम उतार लेंगे। अब यहाँ पर आप जिस बर्तन में इसको सेट करने के लिए रखना होगा उसको हम अच्छी तरह ग्रीस कर लेंगे। यहाँ मैंने प्लेट लिया है, प्लेट को अच्छी तरह ग्रीस कर लिया है। मैं यहाँ देसी घी यूज़ कर रही हूँ क्योंकि भगवान जी के भोग के लिए बनाया है, तो आप भी घी यूज़ कीजिए। घी को हल्का सा घी लगाना है, उसको ग्रीस करना है प्लेट को या जिस भी बर्तन में आप डालेंगे उसके अंदर डाल के अच्छी तरह इसको, बहुत गर्म होगा फ्रेंड, ध्यान रखिएगा, स्पैचुला ही लीजिए, स्पैचुला या किसी कटोरी की सहायता से इसे अच्छी तरह दबाते हुए सेट कर लीजिए। चारों तरफ से इकट्ठा दबा दीजिए, कहीं से मोटा कहीं से पतला नहीं रहना चाहिए। दबाते हुए हम इसको सेट कर लेंगे। और अब इसको सेट करके हमें इसके पाँच आधा घंटा कम से कम इसे रखना है फ्रिज में, ताकि अच्छी तरह सेट हो जाए। ये देखिए कितना अच्छा तरह सेट हो चुका है और देखा कितना शुद्ध और कितना साफ़ सुथरे तरीके से हमने घर में बहुत ही कम सामानों से बनाया है ये। अब इसके हम साइड्स कट कर लेंगे और इसको एक अच्छी सी शेप दे देंगे। यहाँ मैं बर्फ़ी वाली शेप, कलाकंद वाली शेप ही दे रही हूँ। तो पहले मैं इसके साइड्स के कोने हटा दूँगी हल्के हल्के, ताकि इसकी स्क्वायर शेप रहे। ये देख सकते हैं आप, चारों तरफ से हटा लेंगे। अब इसको हम बीच में से कट करके इसको बर्फ़ी वाली शेप दे देंगे। और फ्रेंड्स, कलाकंद तो हर किसी को अच्छा लगता है, बस मैं आपको दो चीज़ें ध्यान रखनी है। जो आपका पनीर हो वो भी फ्रेश हो, ज़्यादा रखा हुआ ना हो, उसमें स्मेल ना हो। और दूसरा जो मलाई हो वो भी हमारी फ्रेश होनी चाहिए, रखी हुई नहीं होनी चाहिए बिल्कुल भी, क्योंकि आप ये दूध और मलाई, ये जो दूध की चीज़ें होती है, अगर आप काफ़ी टाइम रखी हुई यूज़ करते हैं तो उसमें एक अपनी स्मेल से आने लग जाती है जो हमारी मिठाई को ख़राब करता है। तो इसमें आप जब भी लें ध्यान रखिए, पनीर और जो मलाई है वो फ्रेश ही लीजिएगा। अब एक एक करके सारा चाकू की सहायता से मैं सारी मिठाइयाँ निकाल लूँगी। और ये देखिए रेडी है। ऊपर से थोड़े से काजू बादाम आप जो चाहे वो लगा सकते हैं। मैंने बादाम को बिल्कुल छोटा छोटा टुकड़ों में काट के इसके ऊपर लगाया है डेकोरेशन के लिए। और लीजिए भगवान जी के भोग के लिए हमारे मज़ेदार सा कलाकंद की पनीर वाला kalakand एकदम रेडी है। कितना यम्मी सा बना है। वीडियो को like share कमेंट कीजिए। चैनल पर नए हैं तो चैनल को subscribe कीजिए और प्लीज़ मेरे साथ ऐसी कनेक्ट रहिए ताकि हर वीडियो आप तक पहुंच सके और आप मेरे साथ लंबे टाइम तक जुड़े रहें, ताकि आपका सपोर्ट बहुत इंपॉर्टेंट है, वो मेरे को मिलता रहे और आपके लिए मैं नई नई अच्छी अच्छी वीडियो आप तक पहुंचा सकूं, जो आपके लिए भी हेल्पफुल हो और आपको भी कुछ चाहिए तो आप अच्छी तरह से बना सकते हैं घर में रखी हुई चीज़ों से एकदम नई नई चीज़ें। Thank you for watching. मिलते हैं next video में। बाय, अपना ख्याल रखिएगा। राधे राधे।